पूर्णिया लोक सभा छेत्र से बीमा भार्ती आरजेडी के उमिद्वार हैं जो लगातार चुनाव परचार कर रही है और अभी गाउं गाउं घूम रही हैं हमारे साथ मौझूद है बीमा जी इस बार मुद्दे क्या है चुनाव के लगातार आप चुनाव परचार भी कर रही है पहले जेडियू में थी अब आर जेडियू में आ गई और अभी लोग सभा से चुनाव भी लड़ रही है सबसे पहले तो जो हमारे राष्टिया ध्यक्ष है आधन ये लालो परसाद जादव जी और जो हमारे पितातुल है जो उनका सन है प्यार मुझे मिला है और महागटवनन का उमिदवार मुझे बना करके लोग सभा लगने के लिए पूर्णिया में जो नहोंने निरने किया महा कटवरन के नेता को दिल से हम परणाम करते हैं अभार बेक्त करना चाहती हूं और जनता का सेवा हम करेंगे जिस तरह से हम रुपोली में सेवा किये हैं लगातार एक बार नहीं पाचमा टर्म मुझे यहां के सन प्यार दे करके विधान सवा भेजने का काम किया है हमने जनत किया है यहां से आपकी लड़ाई किसके साथ है क्या पपू यादव के साथ लड़ाई है या फिर संतोस को स्वाहा से हैं किसी से लड़ाई नहीं है और डारेक्ट हम जनता का दालत में जा रहे हैं और सभी जनता से सना प्यार मुझे मिल रहा है भरपूर पपू यादव ने है कि टिकट उनको मिलना था लेकिन आपको मिल गया कॉंगरेश में अभी बी वह और उनके घर पर बड़े बड़े पोस्टर भी लगे हुए है। कि महा आज साथ नहीं है और वह कहा है कि उनके साथ नहीं हमारे महागट बनन जो नियता है जो तरौकर के मुझे भेजा है अब मुझे रहें एक आगर वह कंग्रेस का सिंबल लगा कर घुमेंगे कॉंग्रेस का जंडा उनके प्रचार में दिखेगा तो जाहिर सी बात है जनता को तो कंफ्यूजन हो गई होगा बिल्कुल उस पर जो है करवाई होगा पार्टी तरब से हमारे जो कंग्रेस के जो परदेश सद्यक्षा उसका बयान भी आ गया है उस पर करवाई भी होगा और पार्टी से निकाला जाएगा पुप यादव यह कह रहे हैं कि हमारे नेता जो है वो प्रियंका गांधी है राहूल गांधी है और हम उनका साथ नहीं छोड़ सकते उनका जनेता राहूल गांधी थे और पि अधेस मानते तो नमनेशन नहीं देते जहां महागटवर्णन को उमीदवार है तो उसका क्या जरूरत था नमनेशन करने का अच्छा क्या ऐसा हुआ जो आपको जेडियू छोड़कर आर जेडि में आना पड़ा जहां जिस तरह से मुझे परतारित किया गिया आपके चैलन जरूरत है और इसलिए हमको जनता का प्यार मिल रहा है जनता का असिर्वाद उनके साथ है देखे हमने कहा कि निर्दलिये सामने पूर्णिया के लोग सभा में ही रुपोली विधन सभा आ रहा है तो जनता का सेवा लगातार करते आ रहे हैं वो कह रहें कि पुर्णिया भी मा है, मध्यपुरा में भी मा है, सुपोल में भी मा है, कहां से उत्ताय करेंगे, किसको आउ मा मनते हैं, मेरा भी पुर्णिया धरती है, मेरा भी मा है, मेरा भी परिवार है, हम भी पुर्णिया के बहु बेटी है, हम लगातार सेवा करते आ रह तो क्या उनको वापस ले लेना चाहिए या पार्टी को उनके खिलाफ करवाई करने क्लिए आपलगातार ढूं रही हैं जनता का समर्थन कितना आपके साथ है सकता है पूर्निया का जंता का मन बण चुका है महागटवन्हन के सभी अ करेशान आज कर तक दाशीक्त! लेकिन आपके नेता पर ही पपो यादव सवाल खड़े कर रहे हैं तेजस्वी यादव और लालु यादव के उपर की उन्होंने धोखा दिया जबरन ये सीट उन्होंने ले लिया हमको बोल रहे थे कि आप मध्यपूरा चले जाएगे बिल्कुल पाटी का जहां नीरने होगा उसको वहां जाना चाहिए मध्यपूरा तो वहां पर उनका छेत्र भी है come quick अजरी आप और यहां से जो निर्दलिया से जो नमनेसं किया है तो जनता जब आप देने के लिए तेयार है पुर्णियां का जनता ही निरने करें आप पयार मिल रहा है ट्युक्त आपको समर्थन है हुआ हो उनामा कन में आने का काम किया हमारे नोच सा अमीक है। दो एक तर्था को लिए तो ये थी बिमा भारती जो लगातार चुनाव परचार कर रही है अपने छेत्र में और साथ तोर पर यह कह रही है कि पाटी ने उनको कह दिया है पप्पो यादव के खिलाफ कारवाई होगी क्योंकि वो बीजेपी का बी टिम बनकर काम कर रहे हैं और सीधे तोर पर बिमा भारती ने यह कहा है कि उनका लोगों का शमर्थन काफी उनके साथ है और यही वज़ा है कि उनकी लड़ाई किसी से नहीं है बलकि जब रिजल्ट आएगा तो सब कुछ साफ हो जाएगा कि कौन किस पर कितना भारी पड़ता है झाल